दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं teaching wallah. दोस्तों आप जैसा कि जान रहे हैं कि झारखंड में शिक्षक भर्ती निकली हुई है, लेकिन वहां पर वो मामला भी हाईकोर्ट में चला गया था क्योंकि बहुत दिनों से झारखंड टेट नहीं हुई थी और कोर्ट ने यह पूछा था कि भैया ctet को आप क्यों नहीं ले रहे हो। तो देखिए वहां पर अभी एक मतलब अपडेट आई है, क्या है कि राज्य सरकार की शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया अब अधर में पड़ सकती है। हेमंत सरकार ने राज्य सरकार राज्य में शिक्षक नियुक्ति के लिए छब्बीस हजार एक पद पर नियुक्ति निकाली थी। भर्ती प्रक्रिया में ctet पास अभ्यर्थियों को मौका नहीं दिए जाने पर हाईकोर्ट के आईए दायरे में जो आईए दायर किया गया है, जिसमें ctet को भर्ती प्रक्रिया में वैध करने या जेटेट की परीक्षा आयोजित करने के बाद शिक्षक भर्ती परीक्षा आयोजित करने का आग्रह किया गया है। मतलब इतने साल से आप झारखंड टेट भी नहीं लिए और ctet को भी आप एलिजिबल नहीं मान रहे हैं, तो कुछ तो करिए, ऐसा बोला गया है। तो इस पर हाईकोर्ट में सुनवाई हुई और आईए पर पिछली सुनवाई के दौरान कोर्ट ने राज्य सरकार को जवाब दायर करने के लिए कहा था कि राज्य सरकार क्या ctet को वैध मानते हुए आगे बढ़ने की तैयारी कर रही है, जिस पर राज्य सरकार की ओर से कहा गया कि आने वाले समय में जेटेट की परीक्षा करवाई जाएगी, है ना। जिस पर याचिकाकर्ता के अधिवक्ता की ओर से विरोध जताया गया है और कहा गया कि जेटेट की परीक्षा एक क्वालिफाइंग परीक्षा होती है, राज्य सरकार के पास जेटेट की परीक्षा नहीं कराने का कोई स्पष्ट कारण नहीं है कि इतने साल से क्यों नहीं कराया गया, क्योंकि राज्य में आठ सालों से जेटेट की परीक्षा नहीं हुई, जिस पर कोर्ट ने सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना फैसला सुरक्षित कर लिया। तो सेम आपको अलग अलग अपडेट में भी यहाँ पर जो है आपको देखने को मिलेगा। तो फाइनली देखिए एक बार सरकार की तरफ से यह भी आया था कि हम ऑल्दो हम भारत के निवासी ही बोलते हैं, लेकिन हम अदर स्टेट को नहीं आने देंगे, ऐसा भी एक अपडेट न्यूज आपने देखा होगा। तो नियम के हिसाब से तो उनको आने देना है, लेकिन नहीं आने देंगे, क्योंकि देखिए ctet को अलाउ करेंगे तो ऑब्वियसली जो झारखंड की शिक्षक भर्ती आई है उसमें सबको अलाउ है तो सब आ जाएंगे, लेकिन जेटेट अगर देंगे तो जो जेटेट देंगे वही आएंगे। तो अब यहाँ पर ये भर्ती होल्ड पे जाने की या भर्ती को जो है एक तरह से कहिए कि होल्ड लगने की बात यहाँ पर हो सकती है, क्योंकि अब यहाँ पर फिर से क्योंकि या तो उनको जेटेट कराना है या तो ctet को मौका देना है, इन दोनों में से किसी एक को भी करने के लिए उनको भर्ती को रोकना पड़ सकता है। तो आगे जो भी अपडेट आएगा हम आपको बताएंगे। फिलहाल के लिए अब ये थोड़ा सा जो है जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये भर्ती प्रक्रिया जो है अब यहाँ पर अधर में पड़ सकती है और इसको फैसला जो है यहाँ पर शिक्षक नियुक्ति की में ctet अभ्यर्थियों को शामिल करने पर फैसला अभी सुरक्षित है और दोनों में से कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। और इस पर आगे अब चीजें कुछ ना कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक अदर वे में जा रही है, हो सकता है इसमें कुछ डिले हो जाए, कुछ अपडेट आएगा और भी तो हम आपको बताएंगे, लेकिन फिलहाल के लिए लेटेस्ट अपडेट है। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।